सारस और केकडे की कहानी बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल के बीचों बीच एक बहुत ही सुन्दर जील था उस जील में बहुत सारी मचलिया और केकडा भी रहता था वह सब बहुत कुशी से मिलजूल कर रहते थे लेकिन हर रोज उस जील के किनारे एक सारस आकर मचलिया पकड़ कर अपना पेट पूजा करता था जब भी सारस जील किनारे आ पहुँचता तब सारे मचलियों के बीच भागा दोड़ी शुरू हो जाता था ऐसे दिन बीटता गया धीरे धीरे सारस बूढ़ा और कमजोर होने लगा पहले की तरह वह शिकार भी नहीं कर पा रहा था सारस बहुत दुखी होकर जील किनारे बैठ गया सारस का यह हाल देखकर जील की मचलिया बहुत खुश हुई सारे मचली सारस के सामने तैरने लगे पर सारस ने उन्हें कुछ नहीं किया, सिर्फ बैठा रहा ऐसे कुछ और दिन बीट गए, सारस को ऐसे एक जगह बैठा हुआ देखकर केकरा सारस के पास आया और पूछा भाई, दो-तीन दिन से देख रहा हूँ, तुम यहां चुपचाप बैठे हो एक भी मचली नहीं पकड़ा, खाना भी नहीं खाया क्या बात है केकरे की बात सुनकर सारस फुट-फुट कर रोने लगा सारस ने कहा, क्या बताए दोस्त, मैं बहुत ही दुखी हूँ कुछ दिन पहले एक जोच्छी ने मुझे एक बात बताया कि बहुत ही जल्दी यह जील सुखने वाला है बिना पानी के तुम सब कैसे जी पाओगे? तुम सब मर जाओगे तुम लोगों की मुझे बहुत चिंता हो रहा है इसलिए मैंने खाना पीना छोड़ दिया केक्रे ने कहा क्या बोल रहे हो? यह तो बहुत गंभीर और चिंता की बात है मुझे सब को बताना होगा सारस की बात केक्रे ने जील की सारी मचलियों को बताया सारी मचलिया और केकड़ा मिलकर सारस के पास गए और बोला क्या बोल रहे हो जील सुख जाएगा तब हम सब कहा जाएंगे? क्या करेंगे? कोई तो उपाय होगा न बचने का हम सबने तुमको हमारा दुश्मन समझा पर तुम तो हमारे दोस्त निकले हम लोगों के चिंता के कारण तुमने खाना पीना छोड़ दिया दोस्त अब तुम ही कोई उपाय बताओ सारस ने कहा अच्छा लगा सुनकर कि तुम सबने मुझे दोस्त माना है एक उपाय है, कुछ ही दूर पर एक तालाब है अगर तुम लोग चाहो तो मैं एक एक करके तुम लोगों को वहाँ छोड़ सकता हूँ सारे मचली मान गए और कहा ठीक है, ठीक है तालाब में पहुचाने के लिए अगले दिन से सारस एक एक मचली को अपने चोच पर लेकर जाना शुरू किया ऐसे कुछ दिन बाद केक्डे की बारी आई सारस केक्डे को लेकर रवाना हुआ कुछ दूर जाने के बाद केक्डे ने सारस को पूछा भाई, यह तालाब और कितना दूर है केक्डे की बाद सुनकर सारस हंसने लगा और कहने लगा तालाब कैसा तालाब? यहां कोई तालाब नहीं है मैं तो खाने के लिए तुम सब को यहां लेकर आ रहा हूँ इतने दिनों से मचली खाखाकर बोर हो गया हूँ आज बहुत मज़ा आएगा तुमको खाकर आसपास देखो तुम्हारे सारे दोस्त के हड़िया अब तुम्हारी बारी है आपको बचाने के लिए अपने दोनों हाथों से सारस का गला दबा दिया और कुछ देर बाद सारस मर गया फिर केकडा अकेले जील वापस आ गया और बाकी मचलीयों को सारस के चाल के बारे में बोला और कैसे उसने सारस को मार डाला यह भी बताया सारे मचली बहुत खुश हुए और निश्चिन्थ होकर रहने लगे इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हर काम सोच समझ कर करना चाहिए और किसी की बातों में नहीं आना चाहिए